हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि आज के समय में सोलर पैनल एनर्जी जनरेशन का एक सुलभ साधन है और इलेक्ट्रिक एनर्जी के लिए स्वावलंबी होने के लिए भविष्य में सभी को सोलर पैनल का यूज करना ही पड़ेगा। तो एक सोलर पैनल खरीदते समय हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कंपनियां अधिक मार्जिन के लिए कहीं ना कहीं फ्रॉड करने से भी नहीं चूकती। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एक सोलर पैनल के एक्चुअल वाट कैसे निकालें, किस टाइप का पैनल हमें लेना चाहिए जिससे हमारा Solar System भी बेहतर हो और इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा ना हो सके। आज का वीडियो सोलर पैनल यूजर के लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अरविंद और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Microwave Nagal. और आपसे वही एक प्यारी सी रिक्वेस्ट कि चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों, सोलर पैनल के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देने से पहले एक बात मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि जिस तरीके से लगातार बिजली दरों में बढ़ोतरी होती जा रही है और घरों में आए दिन लोड बढ़ते जा रहे हैं, कहीं ना कहीं बिजली विभाग की मनमानी भी चरम सीमा पर है। जैसा कि देखा जाता है कि कुछ घरों में लोड बहुत कम होता है, परंतु विभाग की लापरवाही के चलते मीटर के फॉल्ट के कारण भारी भरकम बिल आता रहता है। तो इस प्रकार की परेशानियों से बचने के लिए भविष्य में कुछ ही वर्षों में आप स्वयं की बिजली बना रहे होंगे और स्वयं की इलेक्ट्रिसिटी तैयार करने के लिए आप अपनी छत पर सोलर पैनल का यूज कर रहे होंगे या विंड टरबाइन का यूज कर रहे होंगे या किसी अन्य संसाधन का यूज कर रहे होंगे। तो जैसा कि हमारे पास यह एक सोलर पैनल है और इस सोलर पैनल के वाट हम कैसे निकालें, एक बहुत सिंपल सी छोटी सी ट्रिक आपको बताने वाला हूं। इस सोलर पैनल में जो सेलों की संख्या है one two three four five six seven eight, चार इसमें लाइन है, यानी कुल मिलाकर इसमें 32 फोटो सेल हैं। और 32 फोटो सेल के इस पैनल में यदि आप देख रहे होंगे तो 12 वोल्ट और 150 वाट लिखा हुआ है। सोलर पैनल के संबंध में आज आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं कि जीवन में सोलर पैनल खरीदते समय कभी भी आपके साथ कोई भी फ्रॉड नहीं कर सकता। आपको एक स्केल लेना है और स्केल के द्वारा जो फोटो सेल इसमें लगे हैं सभी इक्वल साइज के होते हैं। एक फोटो सेल की आपको मेजरमेंट करनी है। जैसे इस स्केल को इस साइड में मिलाते हुए मैंने रख लिया है तो यह 15 सेंटीमीटर हुआ और लगभग लगभग यदि आप देख रहे हैं तो मैं मार्कर से यहां पर निशान लगा लेता हूं। मानकर चलिए कि 15.78 सेंटीमीटर इसकी लंबाई हो रही है। इसको हम नोट कर लेते हैं, 15.8 सेंटीमीटर इसकी लंबाई है। और चौड़ाई को भी देख लेते हैं, चौड़ाई भी 15.8 सेंटीमीटर ही है, यानी यह स्क्वायर टाइप सेल है। लंबाई चौड़ाई दोनों बराबर हैं। टोटल सेल इसमें 32 थे। तो इस सोलर पैनल का वाट निकालने के लिए हमें लंबाई इंटू उसकी चौड़ाई इंटू सेलों की संख्या इंटू एक कांस्टेंट हमें लेना है point zero one seven five, एक कांस्टेंट यह लेना है। इन सभी की यानी लंबाई मल्टीप्लाई चौड़ाई मल्टीप्लाई सेलों की संख्या और मल्टीप्लाई यह कांस्टेंट point zero one seven five. Calculator से इनकी मल्टीप्लाई कर लेते हैं, fifteen point eight into fifteen point eight into thirty two into point zero one seven five, one three nine point seven nine, lump sum एक सौ चालीस वाट मान सकते हैं, जबकि सोलर पैनल पर मेंशन किया हुआ है 150 वाट। तो कंपनियां इस तरीके का फ्रॉड भी सोलर पैनल में करती हैं। यहां पर यूजर को 10 वाट पैनल कम मिल रहा है। और एक बात और ध्यान देने की है, जैसा कि इस सोलर पैनल का यह सोलर सेल हम देख रहे हैं या कोई भी सोलर सेल देख रहे हैं, तो प्रत्येक सोलर सेल को कनेक्ट करने के लिए यहां पर 5 निकिल वायर दिए गए हैं, 1 2 3 4 5। यह बहुत अच्छी बात है। सेल को कनेक्ट करने के लिए जितने भी अधिक वायर दिए जाएंगे सेल की इफिशियंसी उतनी ही अच्छी रहती है। लेकिन थोड़ा सा फोटो सेल के अंदर जो मुझे कमी लगी वह यह है कि यह जो निकिल वायर यहाँ पर दिए गए हैं कनेक्शन के लिए, इनकी थिकनेस कम है। यदि वायर की थिकनेस जस्ट डबल होती तो और भी अच्छा रहता। तो इस प्रकार दोस्तों किसी भी सोलर पैनल के एक्चुअल वाट निकालने की यह सिंपल सी ट्रिक आप कभी नहीं भूलोगे। केवल आपको सोलर पैनल के एक सेल की लंबाई सेंटीमीटर में, चौड़ाई सेंटीमीटर में, सेलों की संख्या और एक कांस्टेंट point zero one seven five, इन सभी की मल्टीप्लाई कर लेनी है और पैनल के वाट निकल जाते हैं। अब मैन्युफैक्चरर अपने पैनल के ऊपर कुछ भी वाट बढ़ाकर लिखेगा तो आप किसी के झांसे में नहीं आ सकते। और अक्सर यह भी देखा जाता है कि बहुत सारे कंपनी के इंजीनियर या सेलर यह बताते हैं कि मोनोपर्क पॉलीपर्क से अधिक एम्पियर देगा और उसके 4-5 रुपए वाट के हिसाब से अधिक कीमत रखते हैं, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। यदि 150 वाट का मोनोपर्क है और 150 वाट का पॉलीपर्क है तो दोनों के एम्पियर सेम रहेंगे। टेक्निकली जब दोनों पैनल के वाट बराबर हैं तो एम्पियर अधिक या कम कैसे हो सकते हैं। हाँ, सुबह और शाम के समय में हल्का अंतर मिल सकता है, लेकिन जहां पर बहुत गर्मी पड़ती है सोलर पैनल की सतह का टेम्परेचर 45 डिग्री से ऊपर चला जाता है। ऐसे स्थानों पर दोपहर के समय में यानी 11 बजे से लेकर 3 बजे तक के समय में जब तक टेम्परेचर 45 डिग्री से अधिक रहेगा मोनोपर्क पैनल के एम्पियर कम हो जाते हैं, क्योंकि मोनोपर्क पैनल ब्लैक कलर का होता है और ब्लैक कलर हीट को अधिक एब्जॉर्ब करने के कारण अधिक गर्म हो जाता है और पैनल के और वायर के गर्म होने से रेजिस्टेंस वैल्यू बढ़ जाती है और एम्पियर कम हो जाते हैं। तो एम्पियर बढ़ाने के लिए पैनल के वाट बढ़ाने की कोशिश करें। आप सोलर पैनल के जितने वाट बढ़ाते जाएंगे उतनी ही एनर्जी का प्रोडक्शन अधिक होता जाएगा। और दोस्तों, वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक करके कमेंट जरूर कर देना। Solar System के संबंध में कई सारी वीडियो अभी चैनल पर आने वाली है। चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा लेना, जिससे आगे आने वाली वीडियो आप देख सकेंगे। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।